नमः संस्कृताय। मैं मेधा एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आप सभी जानते हैं कि इसी अगस्त में UGC NET के द्वारा संस्कृत सब्जेक्ट कोड 25 का पेपर करवाया जाएगा और इसके लिए मैं आप सभी के लिए आज लेकर आई हूँ दिसंबर 2021 में कोड 25 का जो पेपर हुआ था वो क्वेश्चन पेपर। इस क्वेश्चन पेपर में कुल 100 प्रश्न हैं जो कि संस्कृत विषय के हैं। उसके अलावा 50 प्रश्न रिसर्च एप्टीट्यूड और टीचिंग एप्टीट्यूड इत्यादि के होते हैं जो कि जनरल पेपर होता है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं इसके पहले प्रश्न के साथ। कौटिलीय मते लुब्धवर्गस्य के द्वे लक्षणे। कौटिल्य के मत में लोभी वर्ग के कौन से दो लक्षण हैं? पहले option A B C D करके दिए हैं, तो इसमें पहले में ए है मान कामः, फिर है आत्मसंभावितः, तीसरा सी है व्यसनी, डी है अत्याहित व्यवहारः। उसके बाद यहाँ पर दिए हुए हैं ऑप्शंस जिसके अंतर्गत ए बी सी डी इन चारों में से दो दो ऑप्शंस दिए हुए हैं, क्योंकि प्रश्न में यहाँ पर दो लक्षण पूछे हैं लुब्ध वर्ग के। तो अब हमें देखना है कि कौटिल्य अर्थशास्त्र में कौन कौन से दो लक्षण दिए गए हैं। तो मान काम है, आत्मसंभावितः, व्यसनी या अत्याहित व्यवहारः। हमें पता है कि व्यसनी और अत्याहित व्यवहारः ये दो ऑप्शंस जो हैं वो कौटिल्य ने कौटिल्य अर्थशास्त्र में दिए हैं लुब्ध वर्ग के। तो जिस भी ऑप्शन में सी और डी दिया हुआ होगा वो ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो सी और डी इस लास्ट वाले में दिया हुआ है और इसकी ऑप्शन आईडी भी यहाँ दी हुई है सिक्स ज़ीरो फाइव नाइन। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन जो लास्ट वाला है सी एवं डी। इसके बाद अगला प्रश्न दूसरा है, केन सह कस्य संबंधः, किसके साथ क्या संबंध है। तालिकाएं, दो तालिकाएं दी हुई हैं, उनको हमें मिलाना है। तालिका एक में शैव, वैष्णव, ब्रह्म और आग्नेय दिया हुआ है। उसके बाद तालिका दो में अग्नि पुराण, पद्म पुराण, मार्कंडेय पुराण और गरुड़ पुराण। तो अब तालिका एक से तालिका दो का क्या संबंध बैठता है वो हमें लगाना है। तो जो शैव है वो मार्कंडेय पुराण से संबंध है, वैष्णव जो है वो गरुड़ पुराण से हैं, ब्राह्मण जो है वो पद्म पुराण से हैं और आग्नेय अग्नि पुराण से हैं। इसके बाद अब हमें यहाँ पर देखना है कि हमने जो ऑप्शंस लगाए हैं वो किस आईडी में दिए हुए हैं यहाँ पर। तो जो शैव था हमने लगाया था मार्कंडेय के साथ, मतलब ए का हुआ तीन।
उसके बाद जो दूसरा है वैष्णव वैष्णव में हो जाएगा चार, ब्राह्मण में हो जाएगा दो और आग्नेय में हो जाएगा एक। तो तीन, चार, दो, एक जिस ऑप्शन में दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा। अभी यहाँ इन प्रश्नों के सिर्फ मैं आपको उत्तर उत्तर बता रही हूँ। अगर आप इसका व्याख्यात्मक हल चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं इन सभी प्रश्नों का व्याख्यात्मक हल भी लेकर के आऊँगी। तो तीन, चार, दो, एक जिस भी ऑप्शन में दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ तीन, चार, ए, तीन, चार, दो, एक दिया हुआ है तीसरे वाले नंबर पे, तो इसका सही उत्तर ये हो जाएगा तीन, चार, दो, एक। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, अध्यात्मम अत्र कतमः समासः। अध्यात्मम में कौन सा समास है? अव्ययी भावः, तत्पुरुषः, द्वंद्वः और बहुव्रीहि। तो यहाँ इसका सही उत्तर हो जाएगा अव्ययी भाव समास। अध्यात्मम में अव्ययी भाव समास है। के बाद चौथा प्रश्न है, अर्थ संग्रहानुसारं देश सामान्यम स्थानम तच्च द्विविधम किम तत्। अर्थ संग्रह के अनुसार देश सामान्य स्थान है वो दो प्रकार का है। कौन कौन से दो प्रकार हैं? ऑप्शन चार दिए हैं, पाठ सादेश्यम, अनुष्ठान सादेश्यम, यथासंख्य सादेश्यम, मीमांसा सादेश्यम। अब यहाँ पर नीचे फिर वही ऑप्शंस दिए हुए हैं ए बी सी डी में दो दो के क्रम से, क्योंकि दो पूछे हैं, देश सामान्यम स्थानम दो प्रकार का है, तो कौन कौन से दो प्रकार हैं वो वो हमें यहाँ बताने हैं। तो पाठ सादेश्यम और अनुष्ठान सादेश्यम, अर्थ संग्रह के अनुसार ये दो स्थान के वो हैं, तो इसलिए जिस भी ऑप्शन में ए और बी दिया हुआ होगा वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। यथासंख्य सादेश्यम और मीमांसा सादेश्यम स्थान के भेद नहीं है। तो पहले ही नंबर पर ऑप्शन जो ए और बी दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, संयोगानन्तरं पंचसन्निकर्षाणाम् अयं क्रमः तर्कभाषायामुपलभ्यते। संयोग के बाद जो बचे हुए पांच सन्निकर्ष हैं वो क्रम से तर्क भाषा में उपलब्ध हैं, मतलब किस क्रम से तर्क भाषा में वो उपलब्ध हैं उस क्रम में हमें लगाना है। तो यहाँ A B C D E पांच उन्होंने बचे हुए सन्निकर्ष दिए हैं, षट सन्निकर्ष हैं, जिनमें से यहाँ पर पहला सन्निकर्ष संयोग दे दिया गया है। संयोग के बाद में जो बचे हुए पांच सन्निकर्ष हैं उनको हमें यहाँ पर क्रम से लगाना है। तो A B C D E में दिया है समवेत समवायः, विशेषण विशेष्य भावः, संयुक्त समवेत समवायः, समवायः और संयुक्त समवायः।
हमें पता है कि संयुक्त के बाद में क्या आता है? संयुक्त समवाय। उसके बाद आता है संयुक्त समवेत समवाय, यानी सी आएगा। सी के बाद आएगा डी समवाय, फिर आएगा ए समवेत समवाय और फिर आएगा बी विशेषण विशेष्य भाव। अब जिस भी ऑप्शन में ई सी डी ए बी दिया हुआ है, वो इसका सही उत्तर होगा। अब ऑप्शंस देख लेते हैं। तो हमने ऑप्शंस में लगाया था ई सी डी ए बी तो ये सही उत्तर दिया हुआ है लास्ट वाले ऑप्शन में ई सी डी ए बी तो इसका चौथे नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, श्लोक दिया हुआ है ये कि वाचः काठिन्यमायान्ति भङ्गश्लेषविशेषतः नोद्वेगस्तत्र कर्तव्यो यस्मान्नैको रसः कवेः इति पद्यं कस्मिन् काव्ये विलसति। ये जो पद्य दिया हुआ है वो किस काव्य में उपलब्ध होता है या कहाँ विलास करता है, कहाँ पर मिलता है? ऑप्शन दिए हुए हैं कादम्बर्याम, दशकुमारचरिते, नलचंपू काव्ये, शिवराज विजये। तो ये श्लोक प्राप्त होता है नलचंपू काव्य में। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, एतद् नाटकद्वयं महाकवि भवभूति विरचितं नास्ति। इनमें से दो नाटक जो दिए हुए हैं नीचे चार ऑप्शन में, इनमें से महाकवि भवभूति के द्वारा विरचित नहीं है। उन दो नाटकों को हमें बताना है। पहले A B C D option में देख लेते हैं क्या दिया है। विक्रमोर्वशीयम, दूसरे में उत्तर रामचरितम, तीसरा है मृच्छकटिकम, चौथा है मालती माधवम। तो दो जो भवभूति के हैं इनमें और दो ऑप्शन में भवभूति के विरचित नाटक नहीं हैं। तो जो भवभूति के नाटक हैं वो है उत्तर रामचरितम और मालती माधवम। तो बी और डी जिस भी ऑप्शन में दिया हुआ होगा वो इसका सही उत्तर नहीं होगा। ए और सी जिस ऑप्शन में दिया हुआ होगा वही इसका सही उत्तर होगा। अब ऑप्शंस देख लेते हैं कि ए और सी किसमें दिया हुआ है। सेकंड वाले ऑप्शन में ए और सी दिया हुआ है, इसलिए यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आता है, तत्पुरुष समासस्य उदाहरणानि इमानि विभक्तिक्रमेण प्रदर्शयत। अब तत्पुरुष समास के उदाहरणों को विभक्ति क्रम से हमें बताना है। पहले दिया है धान्यार्थः, राजपुरुषः, सुखप्राप्तः, चोर भयम, यूपदारु। तो अब यहाँ पर हमें देखना है कि सबसे पहले द्वितीय विभक्ति का हमें उदाहरण निकालना है, फिर तृतीया, फिर चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। इस तरह से हमें इन्हें उदाहरण को विभक्ति के क्रम से सही करना है। तो सबसे पहले आएगा ऑप्शन नंबर सी सुख प्राप्तः। उसके बाद तृतीय विभक्ति का आएगा धान्यार्थः।
उसके बाद चतुर्थी विभक्ति का होगा यूपदारु, फिर पंचमी विभक्ति का होगा चोर भयम और षष्ठी विभक्ति का होगा राजपुरुषः। पांच ही दिए हुए हैं, सप्तमी का उदाहरण नहीं दिया है। तो जिस ऑप्शन में सी ए ई डी बी दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा। अब हम देखेंगे कि सी ए ई डी बी किस ऑप्शन में दिया हुआ है। तो सी ए ई डी बी दिया हुआ है ऑप्शन नंबर फोर्थ में, लास्ट ऑप्शन में दिया है सी ए ई डी बी। इस तरह के प्रश्नों को हल करते हुए सावधानी रखनी चाहिए, अन्यथा इनके गलत होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये ऐसे प्रश्न सरल भी होते हैं और अगर हमने ध्यान नहीं रखा तो गलत हो जाएंगे और हम नेट या जे आर एफ से रह जाएंगे। तो इसके बाद अगला प्रश्न है अभिकथन और कारण का आया है अब ये कि कथनद्वयम् अधोलिखितं तत्र एकम् अभिकथनम् अपरञ्च तस्य कारणम्। तो इसके अब अभिकथन ए है वो कौन सा है? रामादिवत वर्तितव्यम न रावणादिवत। राम की तरह आचरण करना चाहिए, रावण की तरह नहीं। कारण दिया है दुष्चारित्र्यम अपकीर्तेः कारणम भवति, कि दुष्चारित्र जो है, दुष्चरित्र जो है वो अपकीर्ति का कारण होता है। तो अभिकथन और कारण ये दोनों हमारे सही हैं या गलत हैं, इनमें से एक सही है एक गलत है या किस तरह से हैं, वो ऑप्शंस में दिए हुए हैं। ऑप्शन दिया है कि ए तथा आर उभावपि सत्यम, आर इति उचितम कारणम अस्ति ए इत्यस्य, यानी ए और आर दोनों सही हैं और जो आर जो कारण दिया है वो ए के लिए उचित है। तो ये सीधी सी बात है कि हमें राम जी की तरह आचरण करना चाहिए, रावण की तरह नहीं, क्योंकि अगर हम रावण की तरह आचरण करेंगे तो हमारी अपकीर्ति होगी। तो इसलिए ए और आर दोनों ही सत्य हैं और आर उचित कारण है ए का, यानी अभिकथन का जो कारण दिया है वो उचित है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, फिर से तालिका वाला प्रश्न, केन सह कस्य संबंधः। तालिका एक और तालिका दो में अब हमें संबंध मिलाना है। आगम ग्रंथाः, त्रिपिटक साहित्यम, न्याय सिद्धांत मुक्तावली और निर्विशेषाद्वैतवाद। तालिका दो में दिया है आचार्य शंकरः, जैन दर्शनम, बौद्ध साहित्यम, विश्वनाथ पंचाननः।
तो आगम ग्रंथ किसके हैं, त्रिपिटक साहित्य क्या है, न्याय सिद्धांत मुक्तावली का संबंध किससे है इनमें से, और निर्विशेषाद्वैतवाद का किससे है। नीचे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब हम इन चारों को मिला देते हैं कि जो आगम ग्रंथ हैं वो जैन दर्शन से संबंध है, त्रिपिटक साहित्य बौद्ध साहित्य है, न्याय सिद्धांत मुक्तावली विश्वनाथ पंचानन की है, निर्विशेषाद्वैतवाद आचार्य शंकर का है। तो अर्थात ए का हो जाएगा दो, बी का तीन, सी का चार और डी का एक। तो दो तीन चार एक जिस ऑप्शन में दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। दो तीन चार एक पहले में नहीं है, दूसरे में है दो तीन चार एक, इसलिए ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न तालिका से है, फिर वाक्य दिया हुआ है एक, अहम राष्ट्री संगमनी वसूनां चिकितुषी प्रथमा यज्ञियानाम् अत्र मंत्रांशे आगतानां पदानाम् अर्थं सायणम् अनुसृत्य मेलयत। सायण के अनुसार अब इन पदों का हमें अर्थ देना है जो तालिका में हमसे पूछा है। तालिका एक में पद हैं और तालिका दो में उनका अर्थ है। तालिका एक में है अहम, राष्ट्री, संगमनी और प्रथमा। तालिका दो में है ईश्वरी, मुख्या, आम्भृणी वाक और चौथा है प्रापयित्री। सायण के अनुसार हमें लगाना है। तो अहम का मतलब हो जाएगा आम्भृणी वाक, राष्ट्री का अर्थ होगा ईश्वरी, संगमनी का अर्थ होगा प्रापयित्री और प्रथमा का अर्थ होगा मुख्या। अर्थात पहले का हो जाएगा तीसरा, बी में हो जाएगा पहला, सी में हो जाएगा चौथा और डी में हो जाएगा दूसरा। यानी कि तीन एक चार दो जिस ऑप्शन में दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा। तो तीन एक चार दो कौन सी ऑप्शन आईडी में है? तो ऑप्शन आईडी जो तीसरी है तीन एक चार दो, इसका सही उत्तर ये हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न, अधोलिखितानां रामायणस्य विषयवस्तूनां समुचितः क्रमोऽस्ति। अब रामायण के विषय वस्तु का समुचित क्रम हमें बताना है। यहाँ पर पांच ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी ई। सबसे पहले दिया है ए में ताटकावध, बी में दशरथेन यज्ञानुष्ठानम, सी में मिथिला प्रस्थानम, डी है राम जन्म, ई है राम द्वारा धनुर्भंग। तो सबसे पहले हुआ था दशरथ जी का अनुष्ठान, उसके बाद हुआ था राम जी का जन्म, उसके बाद हुआ था ताड़का वध, यानी ए आएगा। फिर हुआ था मिथिला प्रस्थान और मिथिला के बाद में हुआ था राम द्वारा धनुर्भंग। तो B D A C E जिस ऑप्शन में दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा, B D A C E. तो B D A C E कौन सी ऑप्शन आईडी में सही है? तो वो लास्ट वाली ऑप्शन आईडी में सही है, B D A C E. इसके बाद अगला प्रश्न है, श्रूयतां महाभाग विदर्भो नाम जनपदः तस्मिन् भोजवंशभूषणम् इति गद्यखण्डं कस्यां रचनायां विद्यते। तो ये जो गद्यखंड दिया है वो किसकी रचना का है? कादम्बर्यां, दशकुमारचरिते, स्वप्नवासवदत्ते या हर्षचरिते। तो ये है दशकुमारचरिते। ये जो गद्यखंड है श्रूयतां महाभाग विदर्भो नाम जनपदः तस्मिन् भोजवंशभूषणम, ये दशकुमार चरितम का है। अगला प्रश्न है कि सामवेदस्य शाखे स्तः, सामवेद की शाखा है, दो शाखा बतानी है हमें, स्तः दिया है इसलिए। तो वाधूल संहिता, शाट्यायनीय संहिता, कपिष्ठल कठ संहिता, जैमिनीय संहिता। तो अब जो सामवेद की शाखा है इन दो में से, वो एक तो है शाट्यायनीय संहिता और है जैमिनीय संहिता, यानी बी और डी। तो जिस ऑप्शन में बी और डी मिल जाएगा वो हमारा इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो बी और डी है तीसरे वाले ऑप्शन में, तो तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। बाकी वाधूल और कपिष्ठल कट संहिता सामवेद की नहीं है। अगला प्रश्न है इसके बाद ईशावास्योपनिषद का प्रश्न है ये। अंधम तमः प्रविशन्ति ये असंभूतिमुपासते ततो भूय इव ते तमः य उ संभूत्यां रताः। अत्र मंत्रे असंभूति संभूति पदयोः अर्थौ कौ। असंभूति और संभूति पद का हमें यहाँ अर्थ बताना है। ऑप्शन दिए हुए हैं ए बी सी डी में विकृति ही, प्रकृति ही, कार्य ब्रह्म और अविनाशी। तो अविनाशः, कार्य ब्रह्म, प्रकृति ही, विकृति ही में से असंभूति और संभूति का क्या अर्थ होगा? तो यहाँ पर इसका अर्थ होगा असंभूति का प्रकृति ही, संभूति का कार्य ब्रह्म। तो ऑप्शन नंबर सी यानी बी और सी जिसमें दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर होगा। बी और सी ऑप्शन वाला इसका सही उत्तर होगा। असंभूति का अर्थ है प्रकृति और संभूति का अर्थ है कार्यभ्रम, क्योंकि प्रश्न में पहले असंभूति आया है और फिर संभूति आया है। इस बात का भी ध्यान रखना है कि कभी हम पहले अर्थ हमें पता है और हमने ऑप्शन में गड़बड़ कर दी। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सांख्यकारिकायां द्विविधः सर्गः भौतिको बौद्धिकश्च एतन्नामाख्यो वर्तते। भौतिक और बौद्धिक दो सर्ग हैं, वो बताने हैं हमें। तन्मात्राख्यः, लिंगाख्यः, सत्वरजस्तमाख्यः और भावाख्यः क्या कहे जाते हैं? दो प्रकार का सर्ग है, उसका क्या नाम है? तो यहाँ दो ऑप्शन इसके सही होंगे, उसे लिंगाख्य भी कहते हैं और भावाख्य भी कहते हैं। तो बी और डी जिस ऑप्शन में मिलेगा वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो बी और डी हमें इन चारों में से तीसरे नंबर वाले पे मिलता है, इसलिए इसका सही उत्तर ये होगा, लिंगाख्य और भावाख्य। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न है, स्त्री प्रत्ययानुसारं मधोंकितेषु ङीष प्रत्ययांतः शब्दोस्ति। ङीष प्रत्ययांत वाला हमें शब्द बताना है स्त्री प्रत्यय के अनुसार। तो कुरुचरी, देवी, पचंती, भवानी। तो यहाँ इसका सही उत्तर होगा भवानी। जो इंद्र वरुण वाला सूत्र है उस सूत्र से इसमें ङीष प्रत्यय होता है भव शब्द से। अगला प्रश्न, योग दर्शनानुसारं सार्वभौम व्रतेषु कस्य गणना न भवति। जो सार्वभौम व्रत दिए हैं उनमें किसकी गणना नहीं होती है योग दर्शन के अनुसार? चार ऑप्शन दिए हैं। पहला है अपरिग्रहस्य, दूसरा है अस्तेयस्य, तीसरा है ईश्वर प्रणिधानस्य, चौथा है सत्यस्य। तो जो सार्वभौम व्रत हैं उनमें ईश्वर प्रणिधान की गणना नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही उत्तर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, न ब्राह्मणासो न सुतेकरासः इति मंत्रांशे सुतेकरासः इति पदस्य सायणानुसारम् अर्थोस्ति। इस मंत्रांश में ये जो मंत्र का अंश दिया है इसमें जो सुतेकरासः पद आया है इसका सायण के अनुसार क्या अर्थ होगा? ऑप्शन चार हैं, ऋत्विजः, कृषकाः, ब्राह्मणाः, सुताः। तो यहाँ इसका सही उत्तर हो जाएगा ऋत्विजः। इस मंत्रांश में जो सुतेकरासः पद है उसका सायण के अनुसार ऋत्विज अर्थ है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अधस्तनेषु के द्वे शैव विषयक पुराणे स्तः। अब इनमें से जो चार हैं, इनमें से कौन से दो शैव विषयक पुराण हैं वो हमें बताने हैं। तो ऑप्शन चार दिए हैं, भागवत पुराणम, मत्स्य पुराणम, गरुड़ पुराणम या ब्रह्मांड पुराणम। अब जो शैव पुराण, जो शैव मत है या शैव संप्रदाय से संबंध जो दो पुराण हैं वो हैं एक मत्स्य पुराण और एक ब्रह्मांड पुराण। तो बी और डी जिस ऑप्शन आईडी में है वो इसका सही उत्तर होगा। तो वो है ऑप्शन आईडी फोर्थ में बी एवं डी। इसके बाद अगला प्रश्न है, वाक्यम स्याद योग्यता आकांक्षा सत्ययुक्तः पदोच्चयः इदं वाक्यस्वरूपं प्रतिपादितम् आचार्येण अनेन। ये जो वाक्य का स्वरूप बताया है इसके प्रतिपादित आचार्य कौन हैं? तो आचार्य आनंदवर्धनेन, आचार्य मम्मटेन, आचार्य वामनेन या आचार्य विश्वनाथेन। तो वाक्यम स्याद योग्यता आकांक्षा सत्ययुक्तः पदोच्चयः ये आचार्य विश्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित वाक्य का स्वरूप है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका सही उत्तर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सांख्यकारिकायां संघात परार्थत्वात् अनेन हेतुना साध्यते, अव्यक्तम अहंकारः पुरुषः या महत्। अब हमें यहाँ पर इसका सही उत्तर बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड पुरुषः। घात परार्थत्वात् के द्वारा पुरुष का हेतु सिद्ध होता है, अव्यक्त नहीं है, अहंकार नहीं है और महत भी नहीं है। मूल कारिका में ही ये दिया हुआ है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि बुद्धचरिते सर्ग प्राथम्येन क्रमशः सर्गाणाम उचितम उत्तरम चिनुत। उचित उत्तर हमें चुनना है इसका प्राथम्य क्रम के अनुसार बुद्धचरितम के पांच ऑप्शन दिए हैं। पहला है संवेग उत्पत्ति ही, फिर है अभिनिष्क्रमण, फिर है स्त्री निवारणम, डी है तपोवन प्रवेशः, ई है अंतःपुर विलापः। अब हमें ऑप्शन चार दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा सही उत्तर इसका होगा वो हमें लगाना है। तो सबसे पहले आता है संवेग उत्पत्ति ही, सबसे पहले होती है संवेगों की उत्पत्ति।
उसके बाद होता है स्त्री निवारणम, फिर आता है अभिनिष्क्रमण, उसके बाद होता है तपोवन प्रवेश और फिर है अंतःपुर विलापः। अब ये ए सी बी डी ई जिस ऑप्शन में दिए हुए हैं वो इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर बुद्ध चरित के अनुसार जो सर्ग प्राथम्य के क्रम से उनको क्रमशः हमें लगाना है सर्गों को कि किस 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 क्रम में कौन कौन सा सर्ग आया है। सबसे पहले आएगा संवेग उत्पत्ति ही, उसके बाद आएगा स्त्री निवारणम, फिर होगा अभिनिष्क्रमण, उसके बाद है तपोवन प्रवेश और उसके बाद है अंतःपुर विलाप। तो ये है ए सी बी डी ई किस ऑप्शन में सही है? ये सही है ऑप्शन नंबर दो में, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला प्रश्न है, योग दर्शनानुसारम अधोंकितेषु वृत्तिर्वर्तते। जो वृत्ति है वो कौन सी है? अहिंसा, निद्रा, ब्रह्मचर्यम और हिंसा। तो जो चित्त वृत्ति है या वृत्ति है वो है निद्रा। अहिंसा, ब्रह्मचर्य और हिंसा ये वृत्ति नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न पच्चीसवां प्रश्न है अब ये, अनैकांतिक हेत्वाभासस्य कौ द्वौ प्रकारौ वर्तते तर्कभाषायां। साधारणः सत्प्रतिपक्षः असाधारणः आश्रयासिद्धः। अनैकांतिक हेत्वाभास के कौन से दो प्रकार तर्क भाषा में दिए हुए हैं तो वो हमें बताना है। तो वो हैं साधारण और असाधारण। अगर तर्क संग्रह पूछते तो यहाँ एक ऑप्शन और आता, अनुपसंहारी। तर्क भाषा में अनैकांतिक हेत्वाभास के दो ही भेद दिए हुए हैं, साधारण और असाधारण। तो इस प्रकार आज के लिए हम सिर्फ 25 प्रश्नों को ही हल करेंगे। इसके आगे के प्रश्नों को हम अगली वीडियो में हल करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।